तो देखिए Veer Kunwar Singh university part three का एग्जाम का जो प्रोग्राम है ये जारी कर दिया गया है। तो इस वीडियो को अंत तक देखिएगा ताकि आपके हर सब्जेक्ट का कब कब एग्जाम है ये आपको पता चल सके। आपका जो है एग्जाम जो है पाँच पेपर का होगा और पाँच सौ नंबर का होगा, किस किस सब्जेक्ट का होगा मैं पूरा इस वीडियो में बताने वाला हूँ, तो वीडियो को अंत तक देखिएगा। तो यहाँ पर देख सकते हैं Veer Kunwar Singh university Ara, programme of BA BSc BCom part three, मतलब बीए बीकॉम और बीएससी का जो है पार्ट थ्री का एग्जाम का जो है जारी किया गया है प्रोग्राम। तो देखिए आपका सब्जेक्ट यहाँ group A, group B, group C और ग्रुप डी, चार ग्रुप हैं। आपका अपना यहाँ से सब्जेक्ट देख लेना है। जैसे कि मेरा मान लीजिए कि इकोनॉमिक्स सब्जेक्ट है तो हम इस इसमें जो है इकोनॉमिक्स चुनेंगे। तो यहाँ पर हमारा इकोनॉमिक्स है, तो ये हमारा क्या है इकोनॉमिक्स है। और इकोनॉमिक्स किस किस ग्रुप में है तो ग्रुप बी में। अब ग्रुप बी को याद कर लेंगे और नीचे आ जाएंगे प्रोग्राम की तरफ। तो यहाँ पर देख सकते हैं लिखा है प्रोग्राम ऑफ ऑनर्स। तो यहाँ पर प्रोग्राम ऑफ ऑनर्स में अपना ग्रुप बी में हमारा इकोनॉमिक्स था, तो ग्रुप बी केवल बी को हम चूज करेंगे। तो यहाँ पर बी दिया गया है, एक जगह बी है, फिर यहाँ पर हमारा बी दिया गया है, फिर तीसरा पेपर यहाँ पर बी दिया गया है, चौथा पेपर यहाँ पर हमारा बी दिया गया है। यानी कि आपका जो ग्रुप बी का एग्जाम है और एक यहाँ पर भी बी दिया गया है। एक, दो, तीन, चार और पाँच, पाँच आपका एग्जाम होगा ग्रुप बी का। तो यहाँ पर देखिए पहला जो ग्रुप बी का एग्जाम है ये है उन्नीस तारीख को सेकंड शिफ्ट में, दो शिफ्ट में आपका एग्जाम होगा, एक दस से एक, दस से एक बजे तक और दूसरा एग्जाम होगा दो बजे से पाँच बजे तक, दो शिफ्ट में। तो पहला ग्रुप बी का एग्जाम यहाँ है, दूसरा यहाँ, तीसरा यहाँ और चौथा यहाँ और पाँचवा यहाँ, पाँच एग्जाम होगा। तो पाँच एग्जाम में से चार जो पहला चार पेपर होगा, फर्स्ट चार पेपर, चार पेपर किसका होगा ऑनर्स का, किसका होगा ऑनर्स का, जो कि हर एक हर एक पेपर सौ सौ नंबर का होगा। तो चार सौ नंबर का आपका जो है ऑनर्स का एग्जाम होगा। और पांचवा पेपर होगा जीईएस का। आपका पांचवा पेपर जो होगा फिफ्थ पेपर, ये क्या चीज़ का होगा जीईएस, याद रखिएगा जनरल स्टडीज़ का आपका पांचवा पेपर का एग्जाम होगा। यहाँ पर आप देख भी सकते हैं कि बी, बी के बगल में आपको जीईएस देखने के लिए मिल जाएगा, यानी कि पांचवा पेपर आपका जीईएस का होगा। और चार पेपर आपको यहाँ से group A, group B, group C और ग्रुप डी, चार पेपर इसमें से होंगे। आपको खुद से अपना जो, जो भी सब्जेक्ट है, जैसे यहाँ पर मान लीजिए मैथ है, मैथ किस ग्रुप में है ग्रुप ए में, तो ग्रुप ए यहाँ पर है, यहाँ पर है और फिर एक यहाँ पर है और एक यहाँ पर है। तो ये चारों जो है ऑनर्स के एग्जाम है। और जो पांचवा पेपर है यहाँ पर है। अगर आपके सब्जेक्ट में प्रैक्टिकल है, क्या है प्रैक्टिकल वाला आपका अगर सब्जेक्ट है तो आपका तीन एग्जाम होगा, आपका तीन एग्जाम होगा तीन सौ नंबर का। और जो चौथा एग्जाम होगा ये आपका प्रैक्टिकल का होगा। जैसे मान लीजिए कि हम एक प्रैक्टिकल वाला सब्जेक्ट ले लेते हैं, यहाँ से हमारा प्रैक्टिकल का सब्जेक्ट मान लीजिए केमिस्ट्री है, केमिस्ट्री में प्रैक्टिकल होता है या फिर ज्योग्राफी, ज्योग्राफी में भी प्रैक्टिकल होता है। तो केमिस्ट्री ग्रुप ए का है, तो ग्रुप ए का एग्जाम यहाँ है, यहाँ है, यहाँ है और यहाँ है, चार ग्रुप ए के एग्जाम है। तो आपका तीन यानी कि पहला, दूसरा और तीसरा, ये तीनों में आपका थ्योरी का एग्जाम होगा।
और चौथा एग्ज़ाम जो है ये आपका प्रैक्टिकल का होगा, चौथा एग्ज़ाम आपका प्रैक्टिकल का होगा। और जो पांचवा है ये आपका तो फिक्स ही है कि कोई भी सब्जेक्ट हो एक आपको जीईएस का पेपर देना ही देना है। तो ये था आपका प्रोग्राम ऑफ ऑनर्स का। और प्रोग्राम ऑफ जनरल का तो देखना ही नहीं है अपना, यहाँ जैसे हिस्ट्री का एग्जाम है किस दिन है ये देखकर चले जाना है, ज्योग्राफी का एग्जाम है किस दिन है ये भी देखकर चले जाना है, मैथ का एग्जाम किस दिन है ये भी देखकर चले जाना है। तो मेन क्या है, ऑनर्स के एग्जाम में आपका ग्रुप देखना है किस ग्रुप में है, उसके अनुसार आपका ए बी सी डी यहाँ से आपको खोज लेना है कहाँ कहाँ है। और चार आपका ऑनर्स का एग्जाम होगा और एक आपका जनरल स्टडीज़ का एग्जाम।